एक बार फिर हमें जुडने का अवसर मिला है। आज का ये एपिसोड मुझे भावुक करने वाला है। मुझे बहुत सी पुरानी यादों से घेर रहा है। कारण ये है कि मन की बात की हमारी इस यात्रा को दत साल पूरे हो रहे हैं। दस साल पहले मन की बात का प्रारण तीन अक्तूबर को विजिया दस्मी के दिन हो भा था। और ये कितना पवित्र संयोग है, कि इस साल तीन अक्तूबर को जब मन की बात के दस पूरे होंगे तब नवरात्री का पहला दिन होगा। मन की बात के इस लंबी आत्रा के कई ऐसे पड़ाव है जिने मैं कभी भूल नहीं सकता। मन की बात के करोडों स्रोता हमारी इस यात्रा के ऐसे साथी है जिनका मुझे निरंतर सहयोग मिलता रहा। देश के कोने-कोने से उनहोंने जानकार या उपलब्द कराई, मन की बात के स्रोता ही इस कारकम के असली सुत्रधार है। आमतोर पर एक धारना ऐसी गर कर गई है कि जब तक चटपटी बातें नहों नकारात्मक बातें नहों तब तक उसको ज़्यादा तवज्जु नहीं मिलती हैं लेकिन मन की बात ने साबित किया है कि देश के लोगों में पॉजिटिव जानकरी की कितनी भूख है पॉजिटिव बातें प्रेणा से भर देने वाले उधारन, होसला देने वाली गताएं लोकों को बहुत पसंद आती हैं जैसे एक पक्षी होता है चकोर जिसके बारे में कहा जाता है को सिर्फ वर्षा की बुंद ही पीता है मन की बात में हमने देखा कि लोग भी चकोर पक्षी की तरह देश की उपलब्धियों को, लोगों की सामुहिक उपलब्धियों को कितने गर्व से सुनते हैं मन की बात की दस वर्ष की यात्रा ने एक ऐसी माला तयार की हैं जिसमें हर एपिसोड के साथ नई गाथाए, नई किर्तिमान, नई व्यक्तित पर जूड़ जाते हैं हमारे समाज में सामुहिकता की भावना के साथ जो भी काम हो रहा हो उन्हें मन की बात के द्वारा सम्मान मिलता है मेरा मन भी तब ही गर्व से भर जाता है जब मैं मन की बात के लिए आई चिठ्छियों को पढ़ता हूँ हमारे देश में कितने प्रतिभावान लोग हैं उनमें देश और समाज की सेवा करने का कितना जज़वा है वो लोगों की निस्वार्त भाव से सेवा करने में अपना पूरा जीवन समर्पित कर देते हैं उनके बारे में जानकर मैं उर्जा से भर जाता हूँ मन की बात के ये पूरी प्रत्रिया मेरे लिए ऐसी है जैसे मंदी जहा करके इश्वर के दर्शन करना मन की बात की हर बात को हर घटना को हर चिठी को मैं याद करता हूँ से रखता है कि मैं जनता जनारदन जो मेरे लिए इस्वर का रूप है मैं उनका दर्शन कर रहा हूँ साथ क्यों मैं आज दूर दर्शन प्रसार भारती और All India रेडियो से जुड़े सभी लोगों की भी सराना करूँगा उनके अथक प्रयासों से मन की बात इस महत्वपुन पड़ाव तक पहुचा है मैं विविन्न टिवी चैनल्स को रिजिनल टिवी चैनल्स का भी आभारी हूँ जिनोंने लगातार इसे दिखाया है मन की बात के द्वारा हमने जिन मुद्दों को उठाया उन्हें लेकर कई मीडिया होसेज ने मुहिम भी चलाई मैं प्रिंट मीडिया को भी धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इसे घर घर तक पहुचाया मैं उन यूटूबर्स को भी धन्यवाद दूँगा जिनोंने मन की बात पर अनेक कारकम किये इस कारकम को देश की 22 भाषाओं के साथ 12 विदेशी भाषाओं में भी सुना जा सकता है मुझे अच्छा लगता है जब लोग ये कहते हैं कि उन्होंने मन की बात कारकम को अपनी स्थानिय भाषा में सुना आप मैंसे बहुत से लोगों को ये पता होगा कि मन की बात कारकम पर आधारित एक त्वीच कंपेटिशन भी चल रहा है जिसमें कोई भी व्यक्ति हिसा ले सकता है mygov.in पर जाकर आप इस कंपेटिशन में हिस्सा ले सकते हैं और इनाम भी जीत सकते हैं आज इस महत्मपूर्ण पढ़ाव पर मैं एक बार फिर आप सबसे आशिरवाद मांगता हूँ पवित्र मन और पून समर्पन भाव से मैं इसी तरह भारत के लोगों की महानता के गीत गाता रहूँ देश की सामुएक शक्ति को हम सब इसी तरह सेलिब्रेट करते रहें यही मेरी इस्वर से प्रार्थना है जनता जनार्दन से प्रार्थना है मेरे पहले देश वाचियो पिछले कुछ सप्ता से देश के अलग-अलग हिस्सों में जवर्दस बारिश हो रही है बारिश का ये मौसम हमें याद दिलाता है कि जल सवरक्षन कितना जरूरी है पानी बचाना कितना जरूरी है बारिश के दिनों में बचाया गया पानी जल्द संकड के महिनों में बहुत मदद करता है और यही catch the rain जैसे अभ्यानों की भावना है मुझे खुशी है कि पानी के सवरक्षण को लेकर कई लोग नई पहल कर रहे हैं ऐसा ही एक प्रयास उत्तर पदेश के जांसी में देखने को मिला है आप जानते ही है कि जांसी मुंदेल खन में है जिसकी पहचान पानी की किल्लत से जुड़ी हुई है यहाँ जांसी में कुछ महिलाओं ने गुरारी नदी को नया जीवन दिया है यह महिलाओं सेलफ-हल्प ग्रुप से जुड़ी हैं और उन्होंने जल्द सहेली बनकर इस अभ्यान का नित्रुत्व किया है। इन महलाओं ने मुतप्राय हो चुकी गुरारी नदी को जिस तरह से बचाया है उसकी किसी ने कलपना भी नहीं की होगी। इन जल्द सहेलीों ने बोरियों में बालू भर कर चेक्डेम तयार किया, बारिस का पानी बरबाद होने से रोका और नदी को पानी से लबालब कर दिया। इन महलाओं ने सेंकडों जलासेयों के निर्मान और उनके रिवाइबल में भी बढ़ चड़ कर हाथ बटाया है। इस इस छेत्र के लोगों की पानी के समस्या तो दूर हुई है, उनके चहरों पर खुशियां भी लोट आई है। साथियों कहीं नारी शक्ति जल्द शक्ति को बढ़ाती है, तो कहीं जल्द शक्ति भी नारी शक्ति को मजबूत करती है। मुझे मद्द प्रदेश के दो बड़े ही प्रेणादाई प्रयासों की जानकारी मिली है। यहां डिंडोरी के रहिपूरा गाउं में एक बड़े तालाप के निर्मान से भूजल स्तर काफी बढ़ गया है। इसका फायदा इस गाउं की महलाओं को मिला। यहां शार्दा आजिवी का स्वैम साहता समू इससे जुड़ी महलाओं को मचली पार्लर का नया वैवसाई भी मिल गया। इन महलाओं ने फिश पार्लर भी शुरू किया है। जहां होने वाली मचलियों की बिक्री से उनकी आय भी बढ़ रही है। मद्द प्रदेश के छतरपूर में भी महलाओं का प्रयास बहुत सरानी है। यहां के खौब गाओं का बड़ा तालाब जब सूखने लगा तो महलाओं ने इसे पुनर जीवित करने का बिड़ा उठाया। हरी बगिया स्वयम सहायता समो की इन महलाओं ने तालाब से बड़ी मात्रा में गाद निकाली। तालाब से जो गाद निकली उसका उप्योग उन्हों ने बंजर जमीन पर फूट फोरेस्ट तैयर करने के लिए किया। इन महलाओं की महनत से ना सिर्थ तालाब में कुप पानी भर गया बलकि फसलों की उपजवी काफी बढ़ी है। देश के कोने कोने में हो रहे जल्द समुरक्षण के ऐसे प्रयास पानी के संकट से निपटने में बहुत मददगार साबित होने वाले हैं। मुझे पूरा भरोसा है कि आप भी अपने आसपास हो रहे हैं ऐसे प्रयासों से जुरूर जुडेंगे। मेरे पहरे देशवासियों उत्राखन के उत्तरकाशी में एक सीमावरती गाउं है जाला। यहां के युवाओं ने अपने गाउं को स्वच्छ रखने के लिए एक खास पहल शुरू किये हैं। वे अपने गाउं में धन्यवाद प्रकृती या कहें थेंक्यू नेचर अभियान चला रहे हैं। इसके तहर गाउं में रोजाना दो गंटे सफाई की जाती हैं। गाउं की गलियों में बिखरे हुए कुडे को समेट कर उसे गाउं के बाहर ताय जगह पर डारा जाता है। इसे जाला गाउं भी सच हो रहा हैं और लोग च्यागरुक भी हो रहे हैं। आप सोचिए अगर ऐसे ही हर गाउं, हर गली, हर मौला अपने यहां ऐसा ही थेंक्यू अभियान शुरू कर दें तो कितना बड़ा परिवर्तन आ सकता है। साथियों स्वच्छता को लेकर पूरी चेरी के समुद्र तरट पर भी जबर्दस्त मुहिम चलाई जा रही है। यहां रम्याजी नाम की महला माहे, मुनिसिपल्टी और इसके आसपास के ख्षेत्र के युवाओं की एक टीम का नित्रूत्व कर रही है। इस टीम के लोग अपने प्रयासों से माहे, एरिया और खासकर वहाँ के बीचेश को पुरी तरह सापसुत्रा बना रहे है। साथियों मैंने यहां सिर्प दो प्रयासों की चर्चा की है। लेकिन हम आसपास देखें तो पाएंगे कि देश के हर किस हिस्से में स्वच्छता को लेकर कोई न कोई अनोखा प्रयास जरूर चल रहा है। कुछी दिन बाद आने वाले दो अक्तूबर को स्वच्छ भारत मिशन के दस साल पूरे हो रहे हैं। यह अवसर उन लोगों के अभिनंदन का है जिनों ने इसे भारती इतिहास का इतना बड़ा जन आंदुलन बना दिया। यह महत्मा गांदीजी को भी सच्ची स्रधांजली है जो जीवन परियंत इस उद्देश के लिए समर्पित रहे है। साथियों आज यह स्वच्छ भारत मिशन की ही सपलता है कि वेश्ट वेल्ट का मंत्र लोगों में लोगप्रिय हो रहा है। लोग रिडूस, रियूज और रिसाइकल पर बात करने लगे हैं। उसके उधारन देने लगे हैं। अब जैसे मुझे केरला में कोजी कोड में एक शांदार प्यास के बारे में पता चला। यहां 74 यर के सुब्रमन्यम जी 23,000 से अधिक कुर्शियों की मरंबत करके उन्हें दोबारा काम लायक बना चुके हैं। लोग तो उन्हें रिडूस, रियूस और रिसाइकल यानी ट्रिपल आर चेंपियन भी कहते हैं। उनके इन अनूठे प्रयासों को कोजी कोड, सिविल स्टेशन, P.W.D. और L.I.C. के दप्तोरों में देखा जा सकता है। साथियों, स्वच्छता को लेकर जारी अभ्यान से हमें जादा से जादा लोगों को जोड़ना है। और ये अभ्यान किसी एक दिन का एक साल का नहीं होता है। ये यूगों यूगों तक निरंतर करने वाला काम है। ये जब तक हमारा स्वभाव बन जाए स्वच्छता तब तक करने का काम है। मेरा आप सबसे आगरह हैं कि आप भी अपने परिवार, दोस्तों, पडोशियों या सहकर्मियों के साथ मिलकर स्वच्छता अभ्यान में हिस्सा जरूर ले। मैं एक बार फिर स्वच्छ भारत मिशन के सबलता पर आप सभी को बधाई देता हूं। मेरे पैरे देश्वासियों, हम सभी को अपनी विरासत पर बहुत गर्व हैं। और मैं तो हमेशा कहता हूं, विकास भी, विरासत भी। यही वज़े हैं कि मुझे हाल की अपनी अमेरिका यात्रा के एक खास पहलू को लेकर बहुत सारे संदेश मिल रहे हैं। एक बार फीर हमारी प्राचीन कलाकृत्यों की वापस को लेकर बहुत चर्चा हो रही है। मैं इसे लेकर आप सब की भावनाओं को समझ सकता हूं और मन की बात के भूताओं को भी इस बारे में बताना चाहता हूं। साथियों, अमेरिका की मेरी यात्रा के दोरान, अमेरिकी सरकार ने भारत को करीब तीन सो प्राचीन कलाकृत्यों को वापस लोटाया है। अमेरिका के राश्पती बाइडेन ने पूरा अपनापन दिखाते हुए डिलावेर के अपने नीजी आवास में इन में से कुछ कलाकृत्यों को मुझे दिखाया। लोटाई गई कलाकृत्यां टेरा कोटा, स्टोन, हाथी के दांत, लकडी, तांबा और कांसे जैसे चीजों से बनी हुई है। इन में से कई तो 4000 साल पुरानी हैं। 4000 साल पुरानी कलाकृत्यों से लेकर 19. सदी तक की कलाकृत्यों को अमेरिका ने वापस किया है। इन में फुलदान, देवी देवताओं की टेरा कोटा, पटेकाए, जैन तित्हंकरों की प्रतिमाओं के अलावा भगवान बुद्ध और भगवान से कृष्ण की मूर्तियां भी शामिर है। लोटाई गई चीजों में पशुओं की कई आकृतियां भी हैं। पूरूश और महिलाओं की आकृतियां वाली जम्मु कश्मीर की टेरा कोटा टाहिल तो बेहद ही दिलचस्प है। इन में कांसे से बनी भगवान स्री गनेश जी की प्रतिमाय भी हैं जो दक्षिन भारत की है। वापस की गई चीजों में बड़ी संख्या में भगवान विश्णों की तस्वीर भी हैं। ये मुख्य रुप से उत्तर और दक्षिन भारत से जुड़ी है। इन कलाकृतियों को देखकर पता चलता है कि हमारे पुर्वच बारिकियों का कितना ध्यान रखते थे। कला को लेकर उनमें गजब की सुझबुच थी। इनमेंसे बहुत से कलाकृतियों को तसकरी और दूसरे अवैद तरीकों से देश के बाहर ले जाया गया था। यह गंबीर अपराद है। एक तरह से यह अपनी विरासत को खत्म करना जैसा है। लेकिन मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि पिछले एक दसक में ऐसी कई कलाकृतियों और हमारी बहुत सेरी प्राचीन दरोरों की गर वापिस सी हुई है। इस दिशा में आज भारत कई देशों के साथ मिलकर काम भी कर रहा है। मुझे विश्वास है जब हम अपनी विरासत पर गर्व करते हैं तो दुनिया भी उसका सम्मान करती है। और उसी का नतीजा है कि आज विश्व के कई देश हमारे यहां से गई हुई ऐसी कलाकृतियों को हमें वापिस दे रहे हैं। मेरे पैरे साथियों अगर मैं पूछू कि कोई बच्चा कौन सी भासा सबसे आसानी से और जल्दी सिकता है तो आपका जवाब होगा भात्रु भाशा हमारे देश में लगभग बीस हजार भाशाएं और बोलिया हैं और यह सब की सब किसी ने किसी की तो मात्रु भाशा है ह ऐसी हैं जिनका उप्योग करने वालों के संख्या बहुत कम है लेकिन आपको यह जानकर खुशी होगी कि उन भाशाओं को संवरक्षित करने के लिए आज अनोखे प्रयास हो रहे हैं ऐसी ही एक भाशा है हमारी संथाली भाशा संथाली को डिजिटल इनोवेशन की मदद से नई पहचान देने का अभियान शुरू किया गया है संथाली हमारे देश के कई राज्यों में रह रहे संथाल जनजातिय समुदाय के लोग बोलते हैं भारत के अलावा बांगलादेश नेपाल और भुटान में भी संथाली बोलने वाले आदिवासी समुदाय मौजूद है संथाली भाषा की ओनलाइन पहचान तैयार करने के लिए ओडिशा के मवरुभंज में रहने वाले स्रीमान रामजीत टूडू एक अभियान चला रहे हैं रामजीत जी ने एक ऐसा डिजिटल प्लेटफर्म तैयार किया है जहां संथाली भाषा से जुड़े साहित्य को पड़ा जा सकता है और संथाली भाषा में लिखा जा सकता है दरसल कुछ साल पहले जब रामजीत जी ने मोबाईल फोन का इस्तेमाल शुरू किया तो इस बात से दुखी हुए कि वो अपनी मात्रू भाषा में संदेश नहीं दे सकते इसके बात वो संथाली भाषा के लिपी ओल चीकी को टाइप करने की संभावना इतलास करने लगे अपने कुछ साथियों की मदद से उन्होंने जब हमारे द्रड संकल्प के साथ सामुहिक भागिदारी का संगम होता है तो पूरे समाज के लिए अद्भूत नतीजे सामने आते हैं इसका सबसे ताजा उदारन है एक पैड मा के नाम ये अभियान अद्भूत अभियान रहा जण भागिदारी का ऐसा उदारन वाकई बहुत प्रेरित करने वाला है परियावरन सवरक्षन को लेकर सुरू किये गए इस अभियान में देश के कोने कोने में लोगों ने कमाल कर दिखाया है उत्रप्रदेश, गुजरात, मत्रप्रदेश, राजस्तान और तेलंगना ने लक्ष से अधीक संख्या में पाउधा रोपन कर नया रिकॉर्ड बनाया है इस अभियान के दहर उत्रप्रदेश में 26 करोर से ज़्यादा पाउधे लगाये गए हैं गुजरात के लोगों ने 15 करोर से ज़्यादा पाउधे रोपे राजस्तान में केवल अगस्त महिने में ही 6 करोर से अधिक पाउधे लगाये गए हैं देश के हजारों स्कूल भी इस अभियान में जोर सोर से हिस्सा ले रहे हैं साथियों हमारे देश में पैड लगाने के अभियान से जुड़े कितने ही उधारण सामने आते रहे हैं ऐसा ही एक उधारण है तेलंग अना के के एन राजशेखर जी का पैड लगाने के लिए उनकी प्रतिबद्धा हम सब को हैरान कर देती है करिब चार साल पहले उन्होंने पैड लगाने की मुहिम शुरू की उन्होंने ताई किया कि हर रोज एक पैड जुरू लगाएंगे उन्होंने इस मुहिम का कठोर वृत की तरह पालन किया वो पंद्रासों से ज़्यादा पहुंदे लगा चुके हैं। सबसे बड़ी बात ये हैं कि इस साल एक हाथसे का शिकार होने के बाद भी वे अपने संकल्प से डिगे नहीं। मैंसे सभी प्रयासों के रदय से सराना करता हूं। मेरा आपसे भी आग रहें कि एक पैड मा के नाम इस पवित्र भ्यान से अब जुरूर जुड़िये। मेरे पहरा साथियों आपने देखा होगा हमारे आसपास कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपदा में धहर्य नहीं कोते बलकि उससे सीखते हैं। ऐसी ही एक महिला है सुबासरी जिनोंने अपने प्रयास से दुरलब और बहुत उपयोगी जड़िबुटियों का एक अदभूत बगीचा तयार किया है। वो तमिलनाडू के मदुराई की रहने वाली हैं। वैसे तो पेशे से वो एक टीचर है। लेकिन आउसदियों वनिस्पतियां मेडिकल हब्स के प्रति उन्हें गहरा लगाव है। उनका ये लगाव असी के दसक में तब शुरू हुआ जब एक बार उनके पिता को जहरीले सापने काट लिया। तब पारमपारिक जड़िबुटियों ने उनके पिता की सहत सुधारने में काफी मदद की थी। इस गटना के बाद उनके पारमपारिक आउशदियों और जड़िबुटियों की खोश शुरू की। आज मदुराई के वेरी चीवर गाउं में उनका अनोका हरबल गाडर है। जिसमें पानसो से जादा दुरलब आउशदिये पोदे हैं। अपने इस बगीचों को तयार करने के लिए उन्होंने कड़ी मेहनत की है। एक-एक पोदे को खोजने के लिए उन्होंने दूर-दूर तक यात्राएं की। जानकारिया जुटाई और कई बार दूसरे लोगों से मदद भी भागी। कोविड के समय उन्होंने इम्म्यूनिटी बढ़ाने वाली जडिबुटियों लोगों तक पहुचाई। आज उनके हर्बल गार्डन को देखने के लिए लोग दूर-दूर से आते हैं। वो सभी को हर्बल पौधों की जानकारी और उनके उप्योग के बारे में बताती है। सुभास्री हमारी उस पारमपारिक विरासत को आगे बढ़ा रही हैं। जो सेंकडो वर्सों से हमारी संस्कृति का हिस्सा है। उनका हर्बल गार्डन हमारे अतीत को भविश्य से जोडता है। उन्हें हमारी धेर सारी शुब कामना है। साथियों, बदलते हुए इस समय में नेचर अब जौफ बदल रही है। और नए-नए सेक्टर्स का उभार हो रहा है। जैसे गेमिंग, एनिमेशन, रिल मेकिंग, फिल्म मेकिंग या पोस्टर मेकिंग। अगर इन में से किसी स्कील में आप अच्छा प्रदर्सन कर सकते हैं, तो आपके टैलेंट को बहुत बड़ा मंच मिल सकता है। अगर आप किसी बैंड से जुड़े हैं या फिर कम्यूनिटी रेडियो के लिए काम करते हैं, तो भी आपके लिए बहुत बड़ा आउसर है। आपके टैलेंट और क्रियेटिविटी को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार का सूचना और प्रसारान मंत्राले ने क्रियेट इन इंडिया इस थीम के तहट 25 चालेंजिस शुरू किये हैं। इस चालेंजिस आपको जरूर दिल्चस्प लगेंगे। कुछ चालेंजिस तो मुजिक, एजुकेशन और यहां तक की एंटी पायरेसी पर भी फोकस्ट है। इस आयोजन में कई सारे प्रोफेशनल औरनेशन भी शामिल है। जो इन चालेंजिस को अपना पूरा सपोर्ट दे रहे हैं। इन में शामिल होने के लिए आप वेवस इंडिया.org पर लॉगिन कर सकते हैं। देश भर की क्रियेटर से मेरा विश्यस आग रहे हैं। कि वे इसमें जरूर हिस्सा लें और अपनी क्रियेटिविटी को सामने राएं। मेरे पहरे देश भास्यों इस महिने एक और महत्वपुन अभ्यान के दस साल पूरे हुए हैं। इस अभ्यान की सफ़रता में देश के बड़े उद्योगों से लेकर छोटे दुकानदारों तक का योगदान शामीर है। मैं बात कर रहा हूँ मेक इन इंडिया की। आज मुझे देखकर बहुत खुशी मिलती है कि गरीब, मध्यमबर्ग और MSM इसको इस अभ्यान से बहुत फाइदा मिल रहा है। इस अभ्यान ने हर वर्ग के लोगों को अपना टैलेंट सामने लाने का आउसर दिया है। आज भारत मैनुफेक्टरिंग का पावर हाउस बना है और देश की युवाशक्ति की वज़त से दुनिया भर की नजरे हम पर है। ओटो मोबाइल्स हो, टेक्स्टाइल्स हो, एवियेशन हो, इलेक्ट्रोनिक्स हो या फिर डिफेंस। हर सेक्टर में देश का एक्सपोर्ट लगातार बढ़ रहा है। देश में FDI का लगातार बढ़ना भी हमारे मेकिन इंडिया की सफलता की गाथा कह रहा है। अब हम मुख्य रूप से दो चीजों पर फोकस कर रहे हैं। पहली है क्वालिटी यानि हमारे देश में बनी चीजें ग्लोबल स्टेंडर की हो। दूसरी है वोकल फर लोकल यानि स्थानिय चीजों को जादा से जादा बढ़ावा मिले। मन की बात में हमने हैस्टेक माई प्रोडक्ट माई प्रैड की भी चर्चा की है। लोकल प्रोडक्ट को बढ़ावा देने से देश के लोगों को किस तरह से फाइदा होता है। इसे एक उधार से समझा जा सकता है। महाराष्ट के भंडारा जिले में टेक्स्टाइल की एक पुरानी परंपरा है भंडारा टसर सिल्क हेंडलूम टसर सिल्क अपने डिजाइन रंग और मजबूति के लिए जानी जाती हैं बंडारा के कुछ हिस्सों में पचांस से भी अधिक सेल्फ हेल्फ ग्रूप इसे समरक्षित करने का काम में जुटे हैं इनमें महिलाओं की बहुत बड़ी भागिदारी हैं यह सिल्क तेजी से लोगप्रिय हो रही हैं और स्थानिय समुदायों को ससक्त बना रही हैं और यही तो मेक इन इंडिया की स्पिरिट हैं साथियों त्योहारों के इस मौसम में आप फिर से अपना पुराना संकल्पी जरूर दोराइए कुछ भी खर देंगे वो मेड इन इंडिया ही होना चाहिए कुछ भी किफ्ट देंगे वो भी मेड इन इंडिया ही होना चाहिए सिर्म मिट्टी के दिये खरीदना ही वोकल फो लोकल नहीं है आपको अपने खेत्र में बने स्थानिय उत्पादों को जादा से जादा प्रमोट करना चाहिए ऐसा कोई भी प्रोडक्ट जिसे बनाने में भारत के किसी कारीकर का पसीना लगा है जो भारत की मिट्टी में बना है वो हमारा गर्व है हमें इसी गवरों पर हमेशा चार चान लगाने हैं साथियों मन की बात के इस एपिशोड में मुझे आप से जुड़कर बहुत अच्छा लगा इस कारकम से जुड़े अपने कुछी दिन बाद त्योहारों का सिजन शुरू होने वाला है नवरात्र से इसकी शुरुआत होगी और फिर अगले दो महने तक पूजा पाठ ब्रत त्योहार उमंग उल्लास चारों तरफ यही बातावन चाया रहेगा मैं आने वाले त्योहारों की आप सब को बहुत बहु देता हूं आप सभी अपने परिवार और अपने प्रियजनों के साथ त्योहार का खूब आनन्द ले और दूसरों को भी अपने आनन्द में शामिल करें अगले महिने मन की बात कुछ और नए विश्णकों साथ आप से जुड़ेंगे आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद झाल